श्री गनेशाय नमाहा, नमशकार दोस्तों, ये राशी फल चंद्र राशी पर आधारित है, चंद्रमा मन का कारक है, हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते हैं, वो चंद्रमा की स्तिति ले कर आती है, इस वजे से चंद्रमा की पोजीशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और इसके according हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है तो आईए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आप के लिए किस तरह के परिणाम लेकर आ रहा है दोस्तों चंद्रमा इस दिन आपकी कुंडली में दूसरे स्थान में रहेंगे यानि धनभाव म जी हाँ ये चंद्रमा की पोजिशन काफी अच्छी रहेगी ये दिन आप के लिए बहुत बढ़िया जाने वाला है व्यापारियों को व्यापार में काफी मुनाफा होने की संभावना रहेगी निवेश करने के लिए समय बिलकुल सही रहेगा इस दिन आप कही पर भी खर्चे कम होंगे वह आई ज्यादा रहेगी फिजुल के खर्चे पी इस दिन होने की संभावना काफी कम रहेगी नोकरी पेशा लोगों के लिए ये दिन काफी अच्छा रहने वाला है ग्रहमान आपके पक्ष में हैं आपको मान प्रतिष्ठा मिलेगी आपके कारिक्षित मन भी लगेगा बोनस या सैलरी बड़त भी इस समय में होने की संभावना रहेगी धन प्राप्ति के हिसाब से दिन आप ही के फेवर में है अगर इस समय में नोकरी नहीं है तो प्रयास जरूर करे ग्रहनक्षत्र अनुकुल है लाब जरूर मिलेगा मनुमानचीत नोकरी भी साबित होंगे आपके फ्यूचर के लिए प्लानिंग करनी है तो ये समय आपके लिए बिल्कुल सही है जो विद्यर थी अपने परिवार से दूर रहते हैं उन्हें परिवार से मिलने का मोका इस समय में मिलेगा यात्राय होने की भी संभावना रहेगी परिवार में ये समय काफी अनुकुल है एक दूसरे के प्रती प्यार बढ़ेगा वो संबंद अधिक मधूर बनेगे पार्टनर्स के बीच अगर पहले से ही किसी तरह की अन्बन बनी हुई है तो वो अन्बन जरूर दूर होगी प्रयास जरूर करे अन्बन या किसी तरह की दुरिया है तो मिट जाएगी दोस्तो हर काम में इस दिन आपको कामयाभी मिलने के संकेत है टेंचन नहीं रहेगा सोच पॉजिटिव रहेगी पेंडिंग कामों को भी पूरा करने के लिए समय अच्छा है तो कोई पेंडिंग काम है तो इस समय में आप पूरा करने की कोशिश करे वो क काम पूरे हो जाएगे मैरिड लाइब भी इस समय में मधूर रहेगी पार्टनर्स एक दुसरे को अच्छे से समझेगे प्यार वश्यांति का माहोल आपके घर में आपके परिवार में आपको इस समय में देखने को मिलेगा अगर स्वास्ति की बात करें सेहत की बात करें तो यह समय आपके स्वास्ति के लिए भी अच्छे संकेत दे रहा है जीहा सेहत सम्मंदित कोई भी परिशानिया आपको नहीं सताएगी पूरानी चल रही जो बीमारिया है उसमें भी आपको आराम मिलेगा इस समय में आपकी सेहत बहुत अच्छे रहेगी प्रसनताव आनंद म दीन व्यतित होगा दोस्तो स्वास्त अच्छा रहेगा उसे और अच्छा बनाने की कोशिश करें अपने फिटनेस पर ध्यान देना बहुत जरूरी होता है तो अपने फिटनेस पर अपने रहन सहन पर खान पान पर ध्यान जरूर दे सुबे टहलना जारी रखे होना काफी ज़रूरी होता है इस दिन सफेद रंका अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा और छे अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है लेकिन कभी-कभी हमारी परसनल बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्ग दरशन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा